आज हम पढ़ेंगे हम सब सुमन एक उपवन के हम सब सुमन एक उपवन के हम सब सुमन एक उपवन के एक हमारी जरती सबकी जिसकी मिट्टी में जन में हम मिली एक ही दूप हमें हैं सीचे गए एक जल से हम पले हुए हैं जुल जुल कर पालने में हम एक पबन के हम सब सुमन एक उभवन के रंग रंग की लूप हमारे अलग अलग है क्यारी क्यारी लेकिन हब सम्मिल कर हीस उभवन की सोबा सारी एक हमारा माली हम सब रहते नीचे एक गगन के सूरज एक हमारा जिसके किरन उसकी कले खिलाती एक हमारा चांद चांद ने जो हम सब को नहलाती मिले एक से सर हम कोहे भारों के मीटे गुंजन के हम सब सुमन एक उपवन के काटों से मिलकर हम सबने हस हस कर जीना सीका एक सुत्र में बनकर हमने हार गले का बनना सीका सब के लिए सुगंद हमारी हम सिंगार धनी निर्धन के हम सब सुमन एक उपवन के मच्चों हम इसका बितार में सिखा रहे हैं कि हम सब बगीचे के सब फूल है सब एक ही बगीचे के फूल है निया जैसे एक ही धर्ति के हम सब फूल है एक हमारी धर्ति है न तो जिसकी मिटी में जन में हम मिली एक ही धूल्प हमें बगीचा से अलग-अलग फूलों से सोभा वरती है उसी तरह से हम सभी भी धर्धरती के सोभा हैं और हमारे एकमाली मतलब जैसे की बता रहा है कि एकमाली को मतलब हमारा एक भगवान है उसी के नीचे हम लोग रहते हैं एक नीचे गगन के और एक हमारा सूरज है और एक हमार चांद है और हमें सभी को एक ही स्वर और जैसे भारों को जैसे मीठे गुंजन दिये हैं उसी तरह से हमें भी मीठे स्वर दिये हैं काटू से मिलकर हम सबने हसंसकर जीना सिखा उन्हें हमारे जीवन में दुख विपत्ति आती है तो हम उसमें जैसे फूल जैसे बारिस होते ह पवन आते हैं अंधर तुफान आते हैं फिर भी वो हस करें हुए खिलते रती हुसी तरह से हम बढ़ना चाहिए वैसे ही चलना चाहिए एक सुत्र में बंकर हम सब में हाल हम सब को एक जूट रहना चाहिए, तब ही हम किसी का गले के जैसे फूलों को मूर्थ कर हम लोग एक हार बनाते हैं, उसी तरह से हमें भी सब को मिल जूल कर एक साथ रहना चाहिए. अजल लिए सुगंध हमारी, हम संगार धनीनेतन की और हम सब क्या हैं, एक सुगंध हैं, और हम लोग कोई अमीर के बच्चे हैं, तो सब के हम संगार हैं, सजावट हैं, उस गर के हम सजावट हैं,